हमने शुरू किया एक नया सीरीज जिसका नाम है sawaal Saturday, जिसमें हम आपके हर सवालों का जवाब देंगे। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach and a creative learner. देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि स्टूडेंट्स के मन में, जब मैं खुद स्टूडेंट था तो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, आपके मन में भी आते होंगे, एंड हमारे जो टीचर्स होते हैं वो आकर के बहुत सारे सवालों का जवाब भी देके जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि टीचर्स उन सवालों का जवाब देके जाते हैं जो टीचर्स को एक्चुअली बताना होता है। कोई उन सवालों के बारे में बात ही नहीं कर रहा है जो स्टूडेंट्स को एक्चुअली जानना है। तो इस सीरीज में हम इसी चीज के बारे में बात करेंगे। आपके जो भी सवाल होंगे आप इस video के कमेंट्स में डाल सकते हो, हैशटैग sawaal Saturday लिख करके, एंड अगले सैटरडे को आने वाले video में आपके सवालों को लिया जाएगा और आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। मूविंग फर्दर गाइज, आज का क्वेश्चन क्या है? आज का क्वेश्चन यह है कि भैया इस Lockdown के सिचुएशन में मैं पढ़ाई कैसे करूं? ठीक है, मतलब, अ, काफी सालों से सब कुछ बंद चल रहा है, मेरी पढ़ाई की पूरी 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 सत्यानाश हो रखी है और मैं कितना भी खुद को मोटिवेट कर लूं पढ़ाई के लिए, it is not possible for me कि मैं बैठ के पढ़ाई करूं। एकदम छोटा सा video है जिसमें एकदम सटीक जवाब मिलने वाला है आपको और ये एकदम इंप्लीमेंटेबल है। देखिए, मैं मानता हूं कि आपका पूरा शेड्यूल डिस्टर्ब हो चुका है, मैं ये भी मानता हूं कि आसपास का सिचुएशन काफी सालों से ठीक नहीं है, अब तो दिन और महीने नहीं कह सकते, काफी सालों से ठीक नहीं है, और मैं ये भी मानता हूं कि आपका पढ़ने का मन है, लेकिन बट ध्यान से सुनिएगा, एक बात जो आप लोग गलत कर रहे हो, जो आपका अप्रोच है वो गलत है। देखो, आज के सिचुएशन में मैक्सिमम स्टूडेंट की हालत ऐसी हो गई है कि वो दो घंटे सही से बैठ के पढ़ाई नहीं कर सकते, और जब हम एक ऐसी पुस्तक निकालते हैं, कॉपी, नोटबुक, ठीक है, और हम एक प्लान बनाते हैं, भाई हम एक प्लान बनाते हैं कि आज से मैं दिन में तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे बैठ के पढ़ूंगा। थिंक अबाउट इट, तुम्हारा पिछला छह महीने का रिकॉर्ड है कि तुम एक घंटा बैठ के नहीं पढ़ सकते ईमानदारी से, और तुम प्लान बना रहे हो कि आज से या कल से, कल तो कभी आता ही नहीं, खैर आपको भी पता है, कल से मैं क्या करूंगा, बैठ करके छह छह घंटे, चार चार घंटे, तीन तीन घंटे पढ़ूंगा, क्योंकि मुझे अचानक से मेरे अंदर का वो, अ, क्या बोलते हैं, स्टूडेंट जाग गया है जिसको जे डबल ई निकालना है, जिसको नीट निकालना है। भाई not possible, it is not possible, and that is the reason जो आप डीमोटिवेटेड हो। Now will talk about how to bounce back, किस तरीके से इस चीज को फिर से सही करके ट्रैक पे आया जा सकता है, हम इस video में उसी चीज के बारे में बात करेंगे। और ये सबसे बड़ा सवाल था जो आज के डेट में, इस महीने में पूरी बार और काफी दिनों से मेरे पास आ रहा है। देखो, वी वर्क ऑन हैबिट, हम जो इंसान होते हैं वो हैबिट पे काम करता है। नाउ हैबिट कैसे काम करती पता है? हैबिट को बनने में भी टाइम लगता है, हैबिट को टूटने में भी टाइम लगता है।
जैसे कि आप कोई भी हैबिट के बारे में सोच लो, मैं क्या बताऊं आपको, मुझसे ज्यादा पता है, ठीक है। तो उसको बनने में भी टाइम लगता है और उसको टूटने में भी टाइम लगता है। तो जो तुम्हारा हैबिट टूटा है ना, शायद तुम अगर पढ़ते थे तीन घंटे, चार घंटे, दो घंटे, जितना भी तुम पढ़ते थे, अगर वो टूटा है तो वो धीरे धीरे टूटा है। तो that means कि अगर वो बनेगा भी तो धीरे धीरे बनेगा ना सर, यस, धीरे धीरे बनेगा। तो मैं कहता हूं कि अभी अभी इस वक्त आप तीन घंटे पढ़ने का प्लान मत बनाओ, आधे घंटे पढ़ने का प्लान बनाओ, लेकिन अगले हफ्ते आधा घंटा और बढ़ाओ। तो नेक्स्ट सात दिनों बाद तुम एक घंटे पढ़ रहे होगे, सिक्सटी मिनट्स। मैं कह रहा हूं कि फिर नेक्स्ट वीक आधा घंटा बढ़ाओ, now it will become one hour thirty minutes, ठीक है। अगले हफ्ते फिर से आधा घंटा बढ़ाओ, तो दो महीने के अंदर आप नियर अबाउट कितना पढ़ पा रहे होगे, दो घंटा पढ़ पा रहे होगे या फिर तीन घंटा, डिपेंड्स कि तुम किससे स्टार्ट कर रहे हो। लेकिन आने वाले दो से तीन महीने में आप वो तीन घंटे का, चार घंटे का टारगेट अचीव कर लोगे। तो ये तो हो गई कि हैबिट बनाना कैसी है, slowly and steadily, right. Slow and steady wins the race. तो आपको धीरे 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 हैबिट को बनाना है। मगर भैया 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 भैया, मैं हैबिट तो बना लेता हूं लेकिन फॉलो नहीं होता है। तो जब जब फॉलो नहीं होना फिर से रीस्टार्ट करो, समझ रहे हो? जैसी बंद हो जाए फॉलो होना, रीस्टार्ट करो। तुम्हें पता चल रहा है ना कि तुम टूट रहा है, तुम्हारा चेन टूट रहा है, चेन टूट रहा है। मान लो कि तुमने पढ़ाई किया, आज सैटरडे, आज तुमने मेरी बात सुने, आज तुमने डिसाइड किया कि आज से करना है, कल तो कभी आता नहीं है। तो तुम गए और तुमने पढ़ना शुरू किया, तुमने बोला कि आज मैं एक घंटे पढ़ूंगा, पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो, एक घंटा is very small target, आसानी से अचीव कर लोगे। लेकिन फिर देखो कैसा होगा, नेक्स्ट वीक तुमने one one and half hour भी पढ़ा, लेकिन बीच में किसी दिन एक एक किसी दिन खुदा ना खास्ता तुम पढ़ नहीं पाए, ठीक है, खुदा ना खास्ता एक्स वाई जेड रीजन तुम पढ़ नहीं पाए। अब भाई तुम आगे तुम्हारा चेन टूटा और तुमने उसको छोड़ दिया। मैं क्या कहता हूं, दूसरे दिन जब तुम पढ़ने जाओगे ना तो पंद्रह पंद्रह मिनट दो दिन बढ़ा लो, या फिर एक दिन आधा घंटा एक्स्ट्रा एफर्ट डाल दो, लेकिन जो पीछे छूटा है ना उसको रेक्टिफाई करो, समझ रहे हो? तो पीछे जो छूटा है उसको रेक्टिफाई करो। जैसे तुम पीछे छूटे हुए चीज को रेक्टिफाई करोगे ना, चीजें अपने आप सही हो जाएंगी। Are you getting it? चीजें अपने आप सही हो जाएंगी और तुम्हारा काम बन जाएगा। तो तुम्हें करना क्या है ये समझ आ गया ना? तुम्हारा चेन टूटना नहीं चाहिए, और अगर बीच में छूटता है तो उसको रेक्टिफाई करना है। ये हो गई कि किस तरीके से पढ़ाई शुरू करना है, लेकिन आपके पढ़ाई में आने वाला सबसे बड़ा बाधा जो होगा मोबाइल। तो अगर आप जानना चाहते हो कि मोबाइल के डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचे, टाइम को मैनेज कैसे करें, ठीक है, या फिर ऐसा कोई भी सवाल आपके मन में है तो आप बिल्कुल आ सकते हो, मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा और मैं आपके सारे सवालों को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। बस आपको करना इतना है कि कमेंट में करना है एस हैश टैग sawaal Saturday लिख करके अपना सवाल, ठीक है, आपको अपने सवाल को डाल देना है। गाइज you know कि मैं Unacademy प्लस, ठीक है, And also in special classes काफ़ी चीज़ें फ्री में पढ़ा रहा हूँ also on this YouTube channel, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। एंड हमारे स्पेशल क्लासेस में हम काफ़ी सारी चीज़ें लेते हैं, डिस्क्रिप्शन में मेरा प्रोफाइल लिंक रहेगा, उसको फॉलो कर लीजिएगा। एंड अगर आप एक प्लस Subscription लेना चाहते हो then you can use my code SIRLIVESJ और आपको बहुत अच्छा सुपर डिस्काउंट देखने को मिलेगा। आज के वीडियो में हमने बात करा था sawaal Saturday को कि किस तरीके से बाउंस बैक करा जा सकता है, कैसे अपने पढ़ाई को रीस्टार्ट करा जा सकता है। It's a slow process मगर डेफिनेटली हो जाएगा। ऐसे अगर आपके अंदर कोई भी सवाल हो तो नीचे डाल दीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Don't forget to share it and subscribe to the channel. Keep learning, happy learning and हाँ, मचाते रहना।